हेलो स्टूडेंट मैं हूँ रीना आप देख रहे हो रीना अकैडमी चैनल आप सभी का मेरी चैनल पर स्वागत है अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करिए और विल आइकन को भी दबाना ना भूले ताकि मेरी अगले आने वाले वीडियो की नोटिफि इसका पार्ट आपके लिए लाइए हूँ पार्ट वन में हमने इस नाटक को पढ़ा उसके व्याक्या और आर्थ को समझा था आप पार्ट वेम इसके प्रष्ण अभ्यास को करना शुरू करते हैं आप इस वीडियो को अलाश्法 तक देखिएगा इस वीडियो के आंको आप पकाने का काम बच्चों ने किया है तभे इसका नाम थप रोटी थप दाल पड़ा है तुम इसे क्या शिर्शक देना चाहोगे तो बच्चों इसे हम शिर्शक देने रोटी दाल या फिर आउ पकाए रोटी दाल अब नेश्ट है आवाज वाले सब्द थप रोटी थप दाल थप सब्द से लगता है किसी तरह की आवाज है आवाज का मज़ा देने वाले और भी बहुत से सब्द है जैसे टप, खट ऐसे ही कुछ शब्द तुम भी लिखो तो हमने लिखा पट, सट, चट, खर तो इन बच्चों में पता लगता हैं किसी तरह की आवाज है आगे है कौन कौन से खेल इस नाटक में बच्चे रोटी बनाएने का खेल खेलते हैं तुम अपने साथियों के साथ कौन कौन से खेल खेलती हो उसके नाम लिखो तो हम खोखो, सत्रंज, क्रिकेट, बैट मिंटल, कैरम कबर्टी, आख मी चौली, लुका छिपी का खेल खेलते हैं अब नेश्ट है सोच कर बताओ प्रेश्ण का नीना चुन्नो और टिंकुक से ही दाल क्यों बनवाना चाहती होगी इसका उत्तर हम अपनी नोटबुक पे लिखेंगे नीना चुन्नो और टिंकु से दाल इसलिए बनवाना चाहती थी क्योंकि अगर उनसे दाल नहीं बनती तो वो उनका मजाग उडाती अब बच्चो प्रेश्ण का यानी टू है बच्चो ने खाने पीने की चीज छीके में क्यों रखी इसका उत्तर है बच्चो ने बिल्ली से बचाने के लिए खाने पीने की चीजे छीकी में रखी अब प्रश्ण 3 यानि गह है चुन्नु ने दाल को पहले खटा फिर मीठा क्यों बताया इसका उत्तर होगा चुन्नु ने लड़कियों को चिड़ाने के लिए दाल को खटा फिर मीठा बताया तो बच्चु ये तीनों प्रश्ण हमने अपनी नोटबुक में लिखा हमने इस्ठ है तुम्हारी बात तुम्हारे घर में खाना कौन बनाता है तुम खाना बनाने में क्या क्या मदद करते हो नीचे के तालिका में लिखो बच्चु यहां पर देखिए तीन तालिका बनाई यही है, खाना कौन बनाता है, मैं क्या मदद कर सकता हूँ, मैं क्या मदद करता हूँ, तो इस सबसे पहले मम्मी, और मैं क्या कर सकता हूँ, सबजी दो सकती हूँ, और सबजी दोती हूँ, चाची सलाद काट सकती हूँ मदद क्या कर सकती हूँ उसमें सलाद काट सकती हूँ सलाद काटती हूँ और बुवा सबजी छिल सकती हैं मैं ये मदद कर सकती हूँ और करती भी हूँ सबजी छिलती हूँ दी दी चाय बना सकती है अगे है तुम क्या बनाती इन बच्चो की जगा तुम होती तो खाने के लिए कौन से तीन पक्वान बनाती उन्हें बनाने के लिए किन चीजों की ज़रुदत पड़ती पता करो और शूची बनाओ तो पक्वान का नाप किन चीजों के जरुरत होगी तो बच्चो मैं खेर, हलवा और पूरी बनाती खेर बनाने के लिए दूद, चावल, चीनी और मेवे की जरुरत पड़ती और हलवा बनाने के लिए सूजी, चीनी, दूद और मेवा की जरुरत पड़ती पूरी बनाने के लिए आठा, नमक, अजवायन और तेल और साथ में पानी की भी ज़रुत पड़ती बच्चो ठीक है पानी से हम आठा को गूते नमक अजवायन डालकर फिर तेल में हम गरम गरम पूरीयां तलते आगे है मठा बनाएं सरला ने कहा मैं दही का मठा चला दूँगे दही का मठा चलाने का मतलब है दही बिलोना, दही से लसी या छाँच निकालना यानि बच्चो दही को उसको रई से बिलोते हैं उसको तब उससे लसी और छाँच बनता है तो सरला को इस काम के लिए किन-किन चीजों की जरुरत होगी उनके नाम लिखो तो बच्चो रई या फिर इसको आप खैलर भी कह सकते हो जैसा कि हमारे गाउं में रई को खैलर बोलते हैं आगे है बिलोना, घोटना, फेटना इन तीनों कामों में क्या फर्क है बात चित करो और पता लगाओ तो किनी दो-दो चीजों के नाम बताओ जिने बिलोते, घोलते और फेटते हैं तो बच्चों बिलोते हैं तही या फिर पके हुई दाल को पानी के साथ, घोलते हैं पानी में नमक डाल कर या दूद में चीनी डाल कर, फेटते हैं बेसन पानी को या फिर अंडे में नमक को डाल कर, अब बच्चों नेश्ट है, सरला ने रई से मठा बिलोया, रई को मतनी भ अगर बच्छ पीज़ हुर्टार है । तो इसन अगर आप यूज करते हैं उसको बुलाने में तो आप उसे भी लिख सकते हों जैसा कि ये सूची हमने बनाया आप अपनी भी सूची बनाइए हमने इस्ठ है आओ तुक बंदी करें नाटक में बच्चों ने अपनी बात को कई बार कविता की तरह कहा है जैसे टिंकू ने पकाई बढ़ अपनी बनाया चूड़ी खन के खन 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 अब ने इस्ठ है कहां चले भई कहां चले आगे हमने इसमें बनाया दो तीन नहीं चार भले रेल चली भई रेल चली मची यात्रियों में खल बली कल की छुट्टी परसो इतवार क्या होगा जब आएगा सोमवार रोटी दाल पकाएंगे सब को खूब खिलाएंगे तो बच्चों ये हमने कविता को कम्पलीट किया आप सब इसे अपने अपने हिसाब से भी लिख सकते हो या फिर इसे लिखिए जो भी आपको अच्छा लगे तो बच्चों ये हमारे संपूर प्रश्नभ्यास पूरे हु हुए ओके बच्चों थैंक यू बिलते हैं हमारी अगले वीडियो में